प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
जिन लोगों का जन्मदिन आठ March को है उन्हें हम सबकी तरफ से जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाले वर्ष में आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखना है। आरंभ में, साल की शुरुआत में करियर में समस्याएं रह सकती हैं, लेकिन जून से आपकी स्थितियों में सुधार होना आरंभ हो जाएगा। अविवाहितों के विवाह के योग भी इस समय बन रहे हैं। क्या करेंगे? पूरे साल भर शनिदेव की अगर आप उपासना करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। देखिए, होली खेलने वाले दिन कुछ बातों का जरूर ध्यान रखें ताकि ये पर्व, ये त्योहार आपके लिए शुभ हो। रंग खेलने के पहले उसे भगवान को जरूर अर्पित करें। काले रंग के वस्त्र धारण न करें और मांस मदिरा का बिल्कुल प्रयोग न करें। पूर्णिमा के साथ जुड़ा हुआ पवित्र त्योहार है, इसलिए मांस मदिरा का प्रयोग न करें। इस दिन सफेद मिठाई खाना और सफेद मिठाई खिलाना सर्वोत्तम होता है, बहुत शुभ होता है।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
Holi पर अपने रिश्तों की समस्या को आप कैसे दूर कर सकते हैं? होली की शाम को भगवान के मंदिर में एक घी का दीपक जरूर जलाइएगा, चाहे वो किसी भी देवी देवता का मंदिर हो। ज्यादा से ज्यादा लोगों को मिठाइयां खिलाइएगा और खास तौर से सफेद मिठाई। रिश्तों से जुड़ी हुई तमाम समस्याएं, तमाम बाधाएं आपकी निश्चित रूप से दूर होंगी। होली के दिन आमतौर पर क्या होता है, हम सब रंग खेलते हैं, खुशियां मनाते हैं, तो होली के दिन रंग के साथ सुगंध का प्रयोग जरूर करिएगा। खुशबू वाली होली खेलिएगा, सुगंधित होली खेलिएगा। ऐसा करने से आपको होली खेलने का पूरा लाभ मिल पाएगा। तो होली के दिन रंग के साथ सुगंध का प्रयोग करिए। होली का पर्व, होली का अवसर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।